हेलो फ्रेंड्स, ना पूरी ना कचौरी, आज हम बनाने वाले हैं सिर्फ दो मिनट में कम सामान से बिना मसालों के ये चटपटा सा नाश्ता। जब मुझे जल्दी में कुछ बनाना होता है तो अक्सर मैं इस नाश्ते को बना लेती हूँ। तो आपके साथ मैं इस रेसिपी को शेयर कर रही हूँ। इस नाश्ते को बनाने के लिए हम सबसे पहले चाहिए एक कप चावल का आटा। चावल का आटा वैसे तो किराने के स्टोर पे, जनरल स्टोर पे या फिर आप घर में ही चावल पीस कर भी तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कप चावल का आटा लिया है, उसका आधा उसी कप में मैंने यहाँ पर गेहूं का आटा लिया है, जिससे हम चपाती या रोटी बनाते हैं। मतलब उसका आधा पोर्शन लेना है जितना हम चावल का आटा ले रहे हैं। अब यहाँ पर साथ में ही डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और एक चौथाई चम्मच हम यहाँ पर डाल रहे हैं कुटी हुई मिर्च और साथ में ही हम यहाँ पर डालेंगे एक चौथाई चम्मच गरम मसाला और साथ में ही डाल देंगे एक चौथाई चम्मच ही कच्चा जीरा, जिसे हम छोंक या तड़का लगाते हैं, यानी कि खड़ा जीरा। अब एक बार पहले इन सूखे मसालों को हम यहाँ पर अच्छे से मिक्स दे देंगे। एकदम कम मसालों के साथ हम इस नाश्ते को तैयार करेंगे और यकीन माने दोस्तों ये बहुत टेस्टी और बहुत बढ़िया बनता है। अब इसमें हम ऐड करेंगे एक से दो हरी मिर्ची बारीक कट कर कर। मिर्च आप अपने हिसाब से बैलेंस कर कर डालें, क्योंकि हमने कुटी हुई मिर्च भी डाली है। आप कम डालना चाहते हैं या बच्चों के लिए बना रहे हैं तो कम भी डाल सकते हैं। थोड़ी सी मैंने यहाँ पर शिमला मिर्ची ले ली है बारीक कट कर कर, एक गाजर ले ली है जिसको भी बारीक कट कर कर ऐड किया है। आप चाहें तो यहाँ पर टमाटर भी ले सकते हैं, पत्ता गोभी भी ले सकते हैं। और साथ में ही मैंने यहाँ पर एक छोटी प्याज ले ली है बारीक कट कर कर और साथ में ही ऊपर से डाल दी है थोड़ी सी बारीक कटी हुई धनिया पत्ती। आप चाहें तो यहाँ पर कड़ी पत्ता भी बारीक कट कर कर ऐड कर सकते हैं। और एक कप पानी में से मैंने अभी आधा कप पानी इसमें ऐड कर दिया है। पानी हमें बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा ही कर कर डालना है, क्योंकि हमें इस घोल को बिल्कुल पतला नहीं बनाना है। तो हाथ रोक रोक कर ही पानी डालें, एकदम से अगर ज़्यादा डाल देंगे तो फिर आपको इसमें आटा या चावल का आटा दोबारा से मिक्स करना पड़ेगा। तो टोटल डेढ़ कप पानी गया है इसके अंदर। तो डेढ़ कप पानी में इस बैटर की जो कंसिस्टेंसी है वो अच्छे से आ गई है। तो आप यहाँ पर देख लीजिए। बस बैटर बनाते हुए ध्यान रखिए कोई आटे की गांठ या गुठली नहीं रहनी चाहिए। तो इसको पाँच मिनट के लिए रेस्ट पे डालेंगे, इससे ज़्यादा नहीं, क्योंकि इसमें हमने सूजी वगैरह बिल्कुल भी ऐड नहीं करी है तो इसको टाइम नहीं लगेगा फूलने में, बस पाँच मिनट में अच्छे से सेट हो जाएगा बैटर। अब इसमें हमें कुछ भी ऐड नहीं करना है, इसे लेके चलते हैं आप गैस की ओर। तो गैस पे मैंने एक कढ़ाई चढ़ाई, आप पैन भी ले सकते हैं। इसमें मैंने एक से डेढ़ चमचा पहले से बहुत अच्छे से गर्म कर लिया है तेल को। तेल को हमें यहाँ मीडियम टू हाई फ्लेम पर गर्म रखना है, उसके बाद फ्लेम को करेंगे हम मीडियम। और एक छोटा चमचा भरकर बैटर का डालकर इस तरीके से अलट पलट कर दोनों तरफ से हम इसको यहाँ पर सेक लेंगे। और ये देखिए फूला फूला क्रंची सा नाश्ता बनकर हमारा तैयार है। झटपट बन जाता है कुछ ही सेकंड में। तो आप पाँच से दस मिनट में बहुत सारा नाश्ता इस बैटर से बनाकर तैयार कर सकते हैं।
आप इसे ना तो पूरी ही कह सकते हैं, ना कचौरी ही कह सकते हैं, बिल्कुल डिफरेंट सा नाश्ता है। तो जब भी आपको सर्दियों में या सर्दियों में क्या कभी भी आपको जल्दीबाजी हो ना नाश्ता बनाने की, तो एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करें। घर में बच्चे क्या बड़ों को सभी को बहुत पसंद आएगी। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने बैटर में से नाश्ता बनाकर तैयार कर लिया है। एक बार आप इस नाश्ते को बना लेंगे तो आपको इस नाश्ते की आदत सी हो जाएगी, क्योंकि एक तो ये बनाने में आसान है, झटपट बन जाता है घर के सामान से और बहुत कम सामान से। और यहाँ पर आप देख ही सकते हैं ऊपर से जो हमारा नाश्ता है क्रंची है और अंदर से है एकदम सॉफ्ट। तो वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नए दिन नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.